जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Education Palampur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आपकी रोजाना तैयारी को देखते हुए बच्चों मैं आपके लिए स्पेशल क्लास Vijaypath Education Palampur के ऊपर लेकर आया हूं। हमारी लाइव क्लास होती है रोजाना की तरह, तो आज भी हम रोजाना की तरह प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि हम रोजाना अगर हम प्रैक्टिस करेंगे तो ही तो हम परफेक्ट होंगे, तो ही तो हम परफेक्ट होंगे प्यारे बच्चों। इसलिए हम रोजाना की तैयारी के लिए जो है फटाफट जो है वो क्लास को नहीं छोड़ेंगे, रूटीन नहीं तोड़ेंगे, चाहे जितने भी, चाहे जितने भी इस दम लगा लें ये पेट्रोल पंप वाले। क्या आप कौन कौन से शहर में हैं, क्या आप बताएं हमें, मुझे भी कि आपको भी क्या क्या दिक्कतें आ रही देखने को मिल रही हैं, किस प्रकार की दिक्कतें देख रही हैं कि आपके शहर में भी आपको दिक्कत आ रही है कि हाँ आने जाने में, ट्रांसपोर्ट में, तो क्या लगता है आपको, जरूर अपने शेयर करें, साझा करें, कमेंट करें अपने विचार। तो मैं आज लेकर आया हूं आपके लिए एचपी पुलिस और एचपी पटवारी और SSC की तैयारी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रृंखला। तो मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा और इस श्रृंखला को शुरू करने वाला हूं। अगर आपके कोई आस पड़ोस में आपके दोस्त हैं, कोई भाई बंधु हैं जो सरकारी नौकरी की तैयारी का या सरकारी नौकरी तैयारी करने में असफल हैं और वो चाहते हैं कि मैं तैयारी करूं, तो आप Vijaypath Education गवर्नमेंट पे जो है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। मैं स्वागत करूंगा नेचुरल वाइब्स, मधु, सिया शर्मा, अनिकेतन कपूर और भी बहुत से हमारे प्यारे बच्चे। पहला सवाल से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, समय नहीं खाऊंगा क्योंकि समय हमारा खराब हो जाता है। हिमाचल प्रदेश के पटियार और कनियारा, पटियार और खनियारा या कनियारा क्षेत्र में, में किस प्रकार के प्राचीन शिलालेख मिले हैं, जल्दी से कमेंट करिएगा। पटियार में आपके ये चामुंडा डाड़ के पास पड़ा जी, चामुंडा डाड़ के पास पड़ा पटियार। सभी आंसर करिएगा सभी साथ साथ में, चामुंडा डाड़ के साथ पड़ा जी पटियार। तो जल्दी से आंसर करिएगा। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा वो देखिए आप, जल्दी से आंसर करिएगा। Kangra पटियार शिलालेख है, सोनपुर गुफा का शिलालेख है, अशोक के शिलालेख है या पत्थर के शिलालेख हैं? जल्दी से आंसर दीजिएगा। वीडियो को भी शेयर कर लीजिएगा अपने दोस्तों में जो अभी क्लास नहीं लगा पाए हैं। हर किसी को नॉक किया करो, किसी ना किसी का जीवन जो है वो आ, सफल हो जाए, तो मेरी यही आकांक्षा रहती है, इसीलिए मैं ज्यादा से ज्यादा शेयर करने को बोलता हूँ। करेक्ट आंसर देख लेते हैं। करेक्ट आंसर है वो है पत्थर के शिलालेख, ये इसका करेक्ट आंसर है। पटियार और कनियारा, खनियारा है कि पत्थर के में जो है शिलालेख प्राप्त हुए हैं हिमाचल प्रदेश में। किस चीज के शिलालेख प्राप्त हुए हैं? पत्थर के शिलालेख बच्चों प्राप्त हुए हैं। किस चीज के? पत्थर के शिलालेख कहां पर मिले हैं? पटियार और कनियारा, याद रखिएगा। हिमाचल प्रदेश में सिक्कों की खोज का काम जो है हिमाचल प्रदेश संग्रहालय, राज्य संग्रहालय की स्थापना के बाद ही गति पकड़ने के लिए पकड़ने लगा था। ठीक है जी, जैसे हमारी जो है म्यूजियम खुले तभी से इसमें जो है और ज्यादा ढूंढने की प्रगति पकड़ी, जिसमें शिमला और भूरी सिंह में, भूरी सिंह संग्रहालय में त्रिगत, कोयम्बतूर, कुल्टा और कुलिंद राजवंशों के सिक्के रखे गए हैं। अगर आप चाहें तो वहां के म्यूजियम्स में, जो हमारा राज्य का म्यूजियम है वो कहां पर है? शिमला में। और भूरी सिंह संग्रहालय कहां पर है? चंबा में है, ये याद रखिएगा। तो शिमला राज्य संग्रहालय में जो है बारह सिक्के अर्की से प्राप्त हुए हैं। अर्की से कितने सिक्के प्राप्त हुए हैं बच्चों? सभी आंसर साथ साथ में रखिएगा। अर्की से कितने सिक्के प्राप्त हुए हैं? बारह सिक्के आपको प्राप्त हुए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहना है या रहने वाला है ये क्वेश्चन, ठीक है जी। और शिलालेख या ताम्रपत्र, Kangra के पटियार और कनियारा में के अभिलेख हाटकोटी में सोनपुर, नोट कर लीजिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गुफा के अभिलेख, मंडी में स्लोणु के शिलालेख द्वारा हम हिमाचल प्रदेश के प्राचीन समय की सामाजिक आर्थिक गतिविधियों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पूरी सिंह जो म्यूजियम है चंबा में से प्राप्त छत्तीस अभिलेख या प्राप्त जो है चंबा से प्राप्त छत्तीस अभिलेखों को रखा गया है, जो कि शारदा और टांकरी लिपि में लिखे गए हैं। याद रखिएगा, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है कि भूरी सिंह संग्रहालय में जो शिलालेख रखे गए हैं छत्तीस, वो किस भाषा में लिखे हैं, किस भाषा में ये शिलालेख लिखे हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वो है शारदा और टांकरी लिपि। अगला सवाल, किस जनजाति के लोग हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी थे? सबसे पुराने निवासी कौन थे? सबसे प्राचीनतम निवासियों का नाम बताना है। कौन सी जाति जो है, जनजाति जो है, वो प्राचीन जनजाति थी? सभी अपना आंसर कमेंट करते रहिएगा बच्चों। काजल शर्मा सी ऑप्शन के जा रहे हैं, कोल के साथ जा रहे हैं, हिमाचली Kangra बिल्कुल बी बहुत बढ़िया। अनु ठाकुर आए हैं हमारे साथ आज, मधु जी भी आंसर दे रहे हैं, अंकुश खत्री जी आंसर दे रहे हैं, बहुत से आंसर दे रहे हैं, सिया शर्मा आंसर दे रहे हैं, अतुल जी के पॉइंट आंसर दे रहे हैं। तो करेक्ट आंसर रहेगा वो है बच्चों खासी। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? खासी आंसर रहेगा। ये है इसका आंसर। मैं सभी को कहूंगा प्यारे बच्चों, आप सभी ने कुछ नहीं करना है, आपने तैयारी अपनी अच्छी करनी है, तो ये पीडीएफ जो है लेना है और नोट करना है। कुछ नहीं करना है, क्या करना है? नोट करना है। नोट करने से आपकी तैयारी अच्छे से होनी है। क्या करना है? नोट करना है, ठीक है। कोल जनजाति के लोग जो है हिमाचल प्रदेश के प्राचीनतम निवासी कोल थे, ठीक है। जनजाति के लोग कौन से थे? कोल थे, ठीक है। ये भारत के आदिम जनजाति के में गिनी जाती है। व्यावसायिक दृष्टि से इस जाति के अधिकांश लोग उद्योगों में श्रमिक के रूप में कार्य करते हैं। कोल जनजाति में पंचायत अत्यंत महत्व होती है। इसके निर्णय को सभी लोग मानते हैं और पंचायत गोहिया और म्यारी कहा जाता है। पंचायत को क्या कहा जाता है? इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया था वो पूछा गया था जनजाति के लोग प्राचीनतम निवासी थे, तो इसका सही आंसर रहेगा कोल, ना कि रहेगा खासी। ये थोड़ा सा मिस्टेक है, कोल जनजाति आना था। क्या आएगा? कोल जनजाति आएगा। डिटेल कोल जनजाति की ही दी गई है। अगला सवाल, हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी रियासतों के राजा के निर्माण की सबसे पहले मांग किसने की थी? सभी आंसर करिएगा। सबसे पहले मांग किसने की थी? आंसर करिएगा, कमेंट करिएगा जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी अपना आंसर जो है शेयर कर दिया करो, जल्दी से जल्दी बच्चों। हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी रियासतों के राज्य के निर्माण की मांग सबसे पहले किसने की? पहाड़ी राज्यों की जो रियासतें हैं उसका राज्य बना दिया जाए, ये डिमांड किसने की सबसे पहले? सी ऑप्शन दे रहे हैं बहुत से बच्चे, सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, बहुत से प्यारे बच्चे हैं, बहुत से प्यारे बच्चे हैं जो हमारे सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। सभी को रिक्वेस्ट करूंगा कि साथ साथ में शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा साथ साथ में, सभी साथ साथ में। मैं टाइम ओवर है, का करेक्ट आंसर क्या रहेगा मैं वो बता देता हूं आपको। करेक्ट आंसर रहेगा वो ठाकुर हजारा सिंह। ठाकुर हजारा सिंह जो है वो बिल्कुल सही है। हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी रियासतों के राज्य के निर्माण की सबसे पहले मांग जो है ठाकुर हजारा सिंह ने सन 1946 में की थी, सन 1946 में की थी।
हिमाचल प्रदेश के Kangra जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? जल्दी से बताइएगा, Kangra जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? Kangra जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? सभी जल्दी से जल्दी आंसर कमेंट करिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी आंसर जो है वो सही जल्दी से जल्दी कमेंट करते रहिएगा, अपना आंसर जो है कमेंट करते रहिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी के आंसर बिल्कुल सही हैं। रोजाना क्लासेस अटेंड करिए अपनी अपनी, सभी से रिक्वेस्ट रहेगी बढ़िया से बढ़िया तैयारी करते रहिए। करेक्ट आंसर देख लेते हैं इसका, वो है 5740 वर्ग किलोमीटर है, वो इसका सही आंसर है, जो कि Kangra का कुल क्षेत्रफल है। Kangra जो है हिमालय के दक्षिणी ढलान में स्थित है। Kangra का पूरा क्षेत्र जो है वो उत्तर पश्चिम में और से लेकर दक्षिण पूर्व तक शिवालिक, धौलाधार और हिमालय के अलग अलग ऊंचाइयों से जो है या ऊंचाई से गुजरता है। ठीक है, ये इसका सही आंसर रहेगा प्यारे बच्चों। अगला सवाल में जाने से पहले देख लेते हैं। अप्रैल 1948 में 27,000 वर्ग किलोमीटर में फैली 30 रियासतों के एकीकरण यानी कि इकट्ठा किया है। परिणाम स्वरूप हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आया। मतलब 1948 में टोटल 30 रियासतों को जोड़ा, तब हमारा 27,000 जो है वर्ग किलोमीटर जो है वो क्षेत्रफल। 1954 में 54 की बात कर रहे हैं, जब एक और सी श्रेणी यानी कि ग श्रेणी में बिलासपुर का या को हिमाचल प्रदेश में विलय हुआ तो इसका क्षेत्रफल बढ़कर 28,241 वर्ग किलोमीटर हो गया। 1966 तक स्थिति अपरिवर्तित रही, बदलती रही। राज्य के पूर्ण गठन पर पंजाब के पहाड़ी क्षेत्रों को राज्य में मिला लिया गया या मिला दिया गया। इसका आकार बढ़कर अब जो है वो 55,673 किलोमीटर हो गया। तो ये हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है क्वेश्चन के लिए। ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आ, मैं कहूंगा कि शिव कुमार, अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है, आप जो हैं डायरेक्ट दिए गया है नंबर यहाँ पर, आप उन पे ही डायरेक्ट कॉल करके जो है आप जुड़ सकते हैं और आपकी जो भी कंफ्यूजन है उसको हम क्लियर कर लेंगे। ठीक है, बच्चों के साथ तो क्योंकि ऑनलाइन तो सभी बोल लेते हैं, जरा आप जो है इस नंबर पे कॉल करिए, तो वहीं पे हम आपसे जो है डायरेक्ट आपसे बात कर लेंगे। किसी भी प्रकार का इशू आ रहा है, क्योंकि हम रोजाना क्लास लेते हैं, बच्चे रोजाना अपनी तैयारी कर रहे हैं, उनको डीमोटिवेट ना करें। और मैं सभी बच्चों को कहूँगा कि डीमोटिवेट नहीं होना है, आपने अपने आंसर देने हैं रोजाना। जिस प्रकार से मैं तैयारी करवाता आ रहा हूँ, आप तैयारी करिए, अपना रिजल्ट की तरफ फोकस करें और डेली टू डेली ये डिटेल्स जो हैं वो रोजाना लीजिए और इनको पीडीएफ्स को नोट करिए, क्योंकि ये शिव कुमार जी मैं आपको स्पेशली कहूंगा कि ये जो पीडीएफ्स हैं बहुत ही शिद्दत से हम बनाने की कोशिश करते हैं। बुक्स का जो वेरिएशन होता है हर किसी का अलग अलग होता है, किसी बुक में जो है वो क्वेश्चन की जो तारीखें होती हैं वो किसी में कुछ होती हैं, किसी में कुछ होती हैं, तब कंफ्यूजन पैदा होती है। पर बच्चों में कंफ्यूजन ना पैदा करें, ये तैयारी करने वाले बच्चे हैं, नहीं तो आज की तरह जैसे आपको तेल नहीं मिल रहा है, पेट्रोल के लिए कंफ्यूजन है, ये ऐसी कंफ्यूजन हर किसी को बनी रहती है। इसलिए मैं कहूंगा कि रिक्वेस्ट करूंगा, नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, आप जब मर्जी इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं आप अपनी कंफ्यूजन के लिए, पर बच्चों को लाइव में तंग ना करें। धन्यवाद भाई। अगले सवाल की तरफ, पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित? पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है?
नेचुरल वाइब्स मैं बता देता हूँ, मैथ की क्लासेस जो हैं वो हमारी ऑनलाइन रहती हैं, क्योंकि इस पर जो होता है यूट्यूब पर बच्चा नहीं समझ पाता, कई बच्चों को कंफ्यूजन रहती है। मैं उसके सिर्फ टॉपिक्स और उसकी ट्रिक्स या एक जैसे जो नेचर वाइज क्वेश्चंस होते हैं मैं उन्हीं को उठाता हूँ। चंबा, नूरपुर, Kangra और ऊना पीर पंजाल श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इसका करेक्ट आंसर रहेगा वो है चंबा। इसकी डिटेल देख लीजिएगा। पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला जो है हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है। पीर पंजाल निचले हिमालय की सर्वोच्च श्रृंखला है। ठीक है, यहाँ पर श्रृंखला के स्पेलिंग थोड़े से मिस्टेक हुए। सतलुज नदी के किनारे के हिमालय के मुख्य भाग से अलग होकर अपने एक तरफ ब्यास और रावी नदियां और दूसरी तरफ चिनाब नदी रखकर चलने लगती है, बीचों बीच निकल कोशिश करता है ये पीर पंजाल। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जिले की सबसे ऊंची चोटियां, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है बच्चों। ये मैंने जरा बुक से उठाया है, आई होप कि आपको ये क्लियर हो रहा होगा। इसको आपने नोट करना है। किन्नौर शिला जो सबसे हाईएस्ट सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? किन्नौर की है, 7025 मीटर इसकी ऊंचाई है बच्चों। इसी प्रकार से हर एक डिस्ट्रिक्ट की, हर डिस्ट्रिक्ट की जो है सबसे ऊंची ऊंची चोटियां हैं, इनको आपको याद करना जरूरी। लाहौल स्पीति की कौन सी है? मनी रैंग है। कुल्लू की डिब्बी बोकरी है, चंबा की पीर पंजाल है, Kangra की हनुमान टिब्बा है, शिमला की चांसल चोटी है, मंडी की नागरू है, सिरमौर की चूड़धार है, सोलन की माउंट करोल है, बिलासपुर की बहादुरपुर है, ऊना की भारबैन है और हमीरपुर की जो है बच्चों कौन सी है? अवाह देवी है। ये मंदिर भी है अवाह देवी का, बहुत ही अच्छा मंदिर है माता का, आप देख सकते हैं। और इन्हीं के साथ में टोनी देवी भी जगह आती है, वो भी माता का मंदिर है। अगला सवाल, श्रीखंड महादेव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित? श्रीखंड महादेव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करिएगा, साथ साथ में, साथ साथ में अपना आंसर कमेंट करिएगा प्यारे बच्चों। सभी साथ साथ में अपना ही आंसर साथ साथ में कमेंट करते रहें, सभी साथ साथ में आंसर करते रहिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मधु जी का आंसर आ रहा है डी, रजनीश राणा जी दे रहे हैं, कर दिया उन्होंने। अच्छा, ए के साथ गए हैं, सिया शर्मा है, अनिकेत हैं, काजल ठाकुर हैं, नेचुरल वाइब्स हैं, बहुत बढ़िया, सभी सभी के आंसर आ रहे हैं। तो श्रीखंड महादेव बहुत सी यात्रा भी होती है, बहुत से यात्री यहाँ पर जाते हैं। थोड़ी सी ये कहूंगा कि बहुत टफ यात्रा कहते हैं इसको। श्रीखंड महादेव यानी कि शिव भगवान से जुड़ी हुई है, ये कुल्लू जिले में स्थित है। श्रीखंड महादेव का स्थान जो है 18,570 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ पर स्थित शिवलिंग की ऊंचाई जो है वो 72 फीट है और स्थानीय मान्यताओं के अनुसार यही भगवान विष्णु के ने शिवजी से वरदान प्राप्त भस्मासुर को नृत्य के लिए राजी किया। नृत्य करते करते उसने अपना हाथ अपने ही सिर पर रख लिया और वे भस्म हो। मान्यता है कि इसी कारण आज भी यहां पर मिट्टी और पानी दूर से ही लाल दिखाई देते, यानी कि भस्म की तरह दिखाई देते हैं। ये इसकी मान्यता है।
अगला सवाल, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? राजकीय पशु क्या है? जल्दी से कमेंट करिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा प्यारे बच्चों। और मैं कहूंगा कि आप जो हैं, क्योंकि ऑनलाइन होता है, किसी भी प्रकार के जो होते हैं डिस्ट्रैक्टर्स बोल सकता हूं, तो वो आ सकते हैं आपको, पर आपने विचलित नहीं होना है, सिर्फ अपनी तैयारी की तरफ चलना है। और एक महीने के बाद मैं आपको खुद बोलूंगा कि बच्चों अब जो आपकी तैयारी हो चुकी है, इस तैयारी के बाद आप किसी भी यूट्यूब पर या किसी भी चैनल पर आप देखिए या कोई भी पेपर, कोई भी किताबें देखिए, तो आपको क्या होगा, इन्हीं से मिलते जुलते एक सवाल जो हैं आपको एग्जाम में आएंगे। इसलिए आप जो है अपनी तैयारी को करते रहें। ममता सिंह आए हैं हमारे, स्नो लेपर्ड आंसर दे रहे हैं। करेक्ट आंसर रहेगा हिम तेंदुआ, बिल्कुल सही, स्नो लेपर्ड। हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु हिम तेंदुआ है, जो वर्ष 2005, जो कि वर्ष 2005 से पहले राजकीय पशु जो था वो कस्तूरी मृग था। कौन था? 2005 से पहले कस्तूरी मृग था। हिम तेंदुए लगभग 1.4 फीट लंबे होते हैं। इनकी पूंछ 90 से 100 सेंटीमीटर तक होती है। इनका भार 85 किलो तक हो सकता है, यानी कि ठीक ठाक हैवी होते हैं। इनकी खाल पर सलेटी और सफेद फर होते हैं और गहरे लाल रंग के धब्बे होते हैं। पूंछ पर धारियां बनी होती हैं। इनका फर बहुत लंबा और मोटा होता है, जो इन्हें ऊंचे ठंडे स्थानों पर भीषण सर्दी से बचा कर रखता है। और तेंदुओं के पैर भी बड़े और ऊनी होते हैं, कि ऊन मतलब गुदगुदे बोल सकते हैं, होते हैं, ठीक है, ताकि हिम पर यानी कि बर्फ पर चलना ये सहजता से हो सके। ये लगभग 15 मीटर तक की ऊंचाई की छलांग जो है लगा सकते हैं। ये बिल्ली परिवार के जो ये तेंदुए होते हैं, ये किस परिवार के हैं? तो बिल्ली परिवार यानी कि प्रजाति के होते हैं, जो दहाड़ नहीं सकते, ठीक है, लेकिन घुरघुरा यानी कि बिल्ली जैसी आवाज निकाल सकते हैं। अधिकांश रात्रि में ही ये सक्रिय होते हैं, यानी कि एक्टिव होते हैं, ठीक है। ये है इसका डिटेल। अगला सवाल, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वनों की प्रतिशतता है? सबसे कम जंगल जो हैं वो कहां पर हैं? जल्दी से आंसर करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा। जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा इस क्लास को कि सभी तैयारी कर सकें। और मैं ये कहूंगा कि डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऊना, चंबा, लाहौल स्पीति या किन्नौर? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऊना, चंबा, लाहौल स्पीति या किन्नौर? तो अनिकेतन बोल रहे हैं लाहौल स्पीति के साथ जा रहे हैं। Chandan ji answer C option Lahaul Spiti के साथ जा रहे हैं। सिया शर्मा, मधु, अंकुश अत्री और नेचुरल वाइब्स, बहुत बढ़िया। मैं सभी को कहूंगा कि अपना अपना आंसर जो है वो दें और आंसर चेक करें कि आपको कितना सही लगता है। नहीं तो वैसे ही बोलेंगे कि कोई भी ऑप्शन से तो आंसर दे सकता है। तो सरकारी पेपरों में भी ऑप्शन से ही पेपर आता है, क्योंकि सरकारी पेपरों में भी ऑप्शन से ही तो आते हैं, तो वहां पर भी तुक्के मार लेने थे, तो हमने तैयारी क्यों करनी थी फिर, क्या क्या बोल देते। तो एक पॉइंट उनतालीस प्रतिशत है हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले, जिला जो है वो सबसे कम वनों वाला, एक पॉइंट उनतालीस, यानी कि मेरे देसी भाषा में, अपनी भाषा में बताऊं तो भाई जंगल नहीं है वहां पे, बस खाली वीरान भूमि है, ठीक है, बंजर है, मतलब ना पेड़ है ना पौधे हैं ढंग के।
ढंग के तो क्या बोलने पर बस खाली है, मतलब चोटियां। हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष क्या है? बहुत ही बेसिक ऐसा सवाल है, राज्य वृक्ष क्या है? हाँ बहुत बढ़िया अनिकेतन, काजल शर्मा, मनीष चंदेल, चंदन, नेचुरल वाइब्स, काजल ठाकुर, रजनीश राणा, मधु, बहुत बढ़िया। देवदार के साथ गए हैं तो देवदार ही इसका बिल्कुल सही आंसर है। जिया शर्मा बहुत बढ़िया बेटा, राज्य का वृक्ष जो है वो देवदार है। ये सीधे तने हुए और ऊंचे शंकुधारी वृक्ष होते हैं। कभी पूछ लें कि देवदार की, आ, की जो शेप है वो कैसी होती है, तो शंकुधारी होती है। इसके पत्ते कैसे होते हैं? लंबे और गोलाई लिए होते हैं, जिसकी लकड़ी जो है मजबूत किंतु हल्की और सुगंधित होती है, बहुत अच्छी फ्रेगनेंस आती है। अगर जिन दिनों में अगर इसको लकड़ी को काटे ना और साथ में बारिश होता है तो उस इलाके में बहुत अच्छी सी फ्रेगनेंस फैल जाती है पेड़ की लकड़ी की। सबसे छोटा वन्य जीव अभयारण्य कहाँ प्रसिद्ध है? बहुत बार ये पेपर में पूछा जाता है, अभयारण्यों से जुड़ा हुआ सवाल, अभयारण्यों से जुड़ा हुआ सवाल। जल्दी से जल्दी आंसर दीजिएगा। अनिकेतन शिली सोलन के में, में जा रहे हैं, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन शिली के साथ जा रहे हैं। करेक्ट आंसर रहेगा वो है शिली। शिली जो है वो सबसे छोटा हिमाचल प्रदेश का वन्य जीव अभयारण्य है हिमाचल प्रदेश। बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन सोलन याद रखिएगा। शिली बच्चों नोट भी कर लेना, कॉपी लगाई है ना तो उसमें नोट करना है, ऐसे नहीं है कि आपने जैसे शिव कुमार जी बोल रहे थे कि ऑप्शन से तो कोई भी आंसर दे देता है, दे देता है वो मैं मानता हूं, मगर ऑप्शन जिसको याद होगी, डिटेल याद होगी, वो कभी भी टेंशन नहीं लेगा ऑप्शन की। अब वो आए भी नहीं है, उसके बाद उन्होंने कोई रिप्लाई नहीं दिया, ना ही मेरे को कॉल किया है। बंदली जो है वन्य जीव अभयारण्य कहां पर है? ये है इकतालीस पॉइंट चार का सुंदरनगर मंडी उन्नीस सौ चौहत्तर में बनाया। चैल वन्य जीव अभयारण्य कहां पर है? तो ये है चैल सोलन में ही उन्नीस सौ छिहत्तर में एक सौ आठ पॉइंट चौरानवे। चुड़धार कहां पे है? तो ये है सिरमौर में। दारन घाटी वन्य जीव अभयारण्य कहाँ है? शिमला में। दरला घाट वन्य जीव अभयारण्य कहां पर है? तो ये दारला घाट में ही सोलन में। और धौलाधार वन्य जीव अभयारण्य अब ये खत्म हो गया है प्यारे बच्चों। अब यहां से ये हिमाचल का सबसे बड़ा जो वन्य जीव अभयारण्य है वो बन रहा है बनखंडी में। कहां पे बन रहा है? बनखंडी में। सुक्खू बोल रहा है, आगे कुछ नहीं कह सकते, पक्का पर बोला है उसने। गमगुल सियावेही वन्य जीव अभयारण्य कहाँ है? सलोनी चंबा में। और गोविंद सागर वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पे है? बिलासपुर बासठ में। ये हैं अभयारण्य, बहुत से हैं। हमारा जो बैच है पांच जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, आप इस तैयारी के लिए हमारे साथ मॉक टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। टैट, एच पी टैट मिशन है हमारा, तो इस टैट की तैयारी के लिए जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भी ज्वाइन करवा सकते हैं। नेक्स्ट आ जाती है हमारी क्लास करंट अफेयर से जुड़ी, जो कि रोजाना के करंट अफेयर हम लगाते हैं। बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया। किस बैंक द्वारा, किस बैंक द्वारा I am Adyar, Adyar is me, my Adyar is me अभियान शुरू किया गया है? I am Adyar, Adyar is D option के साथ जा रहे हैं।
थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, करेक्ट आंसर देख लेते हैं, फिर आइडिया लग जाएगा हम सबको। ये है फेडरल बैंक ने शुरू किया हुआ है, ठीक है, किसने किया है? सी ऑप्शन है फेडरल बैंक। फेडरल बैंक ने स्थानीय समुदाय की समृद्ध संस्कृति और कहानियों का जश्न मनाने के लिए चेन्नई में एक अनूठा या अनोखा अभियान शुरू किया है, जिसका शीर्षक है मैं अड्यार हूं, अड्यार मैं हूं। ठीक है, यह अभियान एक पूरी बैंक शाखा को स्थानीय कहानियों के संग्रहालय में बदल देता है, जो अड्यार को विशेष बनाने वाले व्यक्तियों के संघर्षों और जीत को प्रदर्शित करता है। ये फेडरल बैंक का है। हाल ही में जारी कॉस्ट ऑफ लिविंग रैंकिंग 2023 में कौन सा शहर रहने के लिए सबसे महंगा है? कौन सा शहर जो है वो सबसे महंगा गिना गया है? सभी आंसर कर सकते हैं, अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं बच्चों, और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी। इसका करेक्ट आंसर रहेगा वो है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क को जो है वो शहर को जो है वो कॉस्ट ऑफ लिविंग रैंकिंग 2023 में डाला गया है। एक अध्ययन के अनुसार या मुताबिक साल 2023 में न्यूयॉर्क ने प्रवासी के रूप में रहने के लिए दुनिया का के सबसे महंगे शहर बन गया है। इसने हांगकांग को भी पिछोड़, पीछे छोड़ दिया है। इस सूची में जिनेवा और लंदन तीसरे और चौथे स्थान पर रहे। वहीं सिंगापुर टॉप 5 में अंतिम पायदान पर पहुंच गया है। यह अध्ययन ईसीए इंटरनेशनल ने किया है। ईसीए इंटरनेशनल ने अपनी कॉस्ट ऑफ लिविंग रैंकिंग में न्यूयॉर्क को टॉप पर रखने या रहने के पीछे बढ़ती मुद्रास्फीति और बढ़ती आवास लागत की वजह से यह को बताया है। अनिकेत कुछ बोल रहे हैं, टू टॉप में आ गया है सर, हांगकांग सेकंड, अब ठीक है। आ, किस लेखक ने, ने नया ग्राफिक उपन्यास अजय टू योगी आदित्यनाथ है, अजय योगी आदित्यनाथ लॉन्च किया है? उपन्यास का नाम है अजय योगी आदित्य। ये हैं इसकी ऑप्शंस। का सही आंसर देख लेते हैं, वो है शांतनु गुप्ता। शांतनु गुप्ता की ये पुस्तक है अजय योगी आदित्यनाथ, इन्होंने लॉन्च की है। शांतनु गुप्ता इससे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्य पर दो बेस्ट सेलर टाइटल्स लिख चुके हैं, यानी कि बुक्स लिख चुके हैं। योगी आदित्यनाथ ने या के कुंज में यानी कि 51 जन्मदिन के मौके पर 5 जून को पूरे उत्तर प्रदेश के कुंजा प्लस स्कूलों में ग्राफिक नॉवेल लॉन्च किए। ये है इसका डिटेल। सभी साथ साथ में सुनते रहें। आवाज कैसी है? ये मुनीष शर्मा बोले आवाज प्रॉपर्ली नहीं है, देख लीजिएगा, बताइएगा। डीआरडीओ द्वारा किस नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? डीआरडीओ ने नई बैलिस्टिक मिसाइल का जो किया है परीक्षण डीआरडीओ ने, वो कौन सी है? अनिकेत निर्भय के साथ जा रहे हैं।
निर्भय के साथ जा रहे हैं सभी, आंसर साथ साथ में करते रहिएगा, साथ साथ में वीडियो को लाइक भी करते हैं, सभी से रिक्वेस्ट रहेगी मेरी। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, अग्नि प्राइम, बी ऑप्शन थी अग्नि प्राइम। निर्भय के साथ जा रहे थे निकेतन, पर अग्नि प्राइम है। सुरक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने सात जून जून 2023 को बैलिस्टिक अग्नि मिसाइल के उन्नत संस्करण यानी कि वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया या पूरा किया। ये अब अब ये मिसाइल अपने पुराने वर्जन के मुकाबले ज्यादा खूबियों से लैस हो गई है। भारत लगातार अपने रक्षा क्षेत्रों को मजबूत कर रहा है। इस मिसाइल की मारक क्षमता 1000 से 2000 किलोमीटर है और ये अपने साथ परमाणु हथियार ले जाने में भी सक्षम है। अगला सवाल, किसके द्वारा 40 वंचित लड़कियों के लिए बालिका सशक्तिकरण मिशन 2023 शुरू किया है? आंसर कर सकते हैं, किसने 40 वंचित लड़कियों के लिए बालिका सशक्तिकरण मिशन जो है 2023 शुरू किया है? बहुत बढ़िया जी, मुनीष कुमार का आंसर बिल्कुल अच्छा है, दिसंबर में लॉन्च हुई है। बहुत बढ़िया जी, चलो आंसर देख लेते हैं। वो है एनटीपीसी क्रांति। एनटीपीसी क्रांति जो है अपनी सीएसआर पहल के पहले इस, के पहल के हिस्से के रूप में कन्या सशक्तिकरण मिशन 2023 शुरू किया है, जो चार सप्ताह का आवासीय कार्यशाला कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य कांटी ब्लॉक से 40 वंचित ग्रामीण लड़कियों को सशक्त बनाना है। एनटीपीसी क्रांति या क्रांति बोल सकते हैं द्वारा पहली बार आयोजित ये कार्यक्रम प्रतिभागियों को अकादमिक प्रशिक्षण, कौशल विकास, संगम व्यक्तित्व प्रदान करना चाहता है। अगला सवाल, किस राज्य के पहले अशोक चक्र विजेता हवलदार एलवी ड्रूज का निधन हो गया है? किस राज्य के पहले अशोक चक्र विजेता हैं हवलदार एलवी ड्रूज, उनका निधन हुआ है, वो कौन से राज्य के हैं? तमिलनाडु हैं के हैं या केरला के हैं, तेलंगाना के हैं या आंध्र प्रदेश? केरला के साथ आ रहे हैं मुनीष चंदेल। करेक्ट आंसर देख लेते हैं तो बिल्कुल सही आंसर है जी मुनीष जी आपका। आ, केरला। केरल के गौरवशाली रक्षा कर्मियों में से एक अल्वी डिक्रूज क्रूज, जिन्होंने अशोक चक्र से सम्मानित होने से पहले केरलवासी होने के बावजूद हमेशा लो प्रोफाइल बनाए रखा, का उनका निधन हो गया है। उन्नीस सौ बासठ में उन्हें देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से अशोक चक्र भी मिला है। याद रखिए कब मिला है? उन्नीस सौ बासठ में। और उन्नीस सौ सतासठ में इस पुरस्कार को शौर्य चक्र कहा गया है।
डिकूज भारतीय सेना में लांस नायक के रूप में अर्धसैनिक बल असम राइफल में एक रेडियो अधिकारी के रूप में शामिल हुए और इनकी बटालियन को नागा विद्रोहियों का फोड़ करने का काम दिया गया था। अगला सवाल, स्टेट ऑफ इंडियाज इन्वायरमेंट 2023 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य पर्यावरण के मामले में पहली रैंक पर है? पहले रैंक पर है पर्यावरण में कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश, गोवा, सिक्किम या तेलंगाना? ये आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं सिया शर्मा, मनीष शर्मा, चंदन और मनीष चंदेल, अनिकेतन कपूर, सभी के आंसर आ रहे हैं। तो करेक्ट आंसर देख लेते हैं, वो है तेलंगाना, बिल्कुल अच्छा आंसर। रजनीश राणा बिल्कुल सही आंसर। गैर लाभकारी संगठन centre for science and environment ने विश्व स्वास्थ्य दिवस की पूर्व संध्या पर वार्षिक संग्रह स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 इन फिगर्स जारी किया है। रिपोर्ट में जलवायु और चरम मौसम, स्वास्थ्य, खाद्य, पोषण, प्रवासन और विस्थापन, कृषि, ऊर्जा, इन सभी के ऊपर जो है पहलुओं के ऊपर आंकड़े भी उन्होंने विभिन्न विभिन्न आंकड़े जो शामिल किए। बहुत बढ़िया जी मधु जी, आपका भी आंसर बिल्कुल सही है। अगला सवाल, दक्षिण कोरिया में एशियाई यू ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर, भारत तीसरे स्थान पर रहा। कितने पर आया? तीसरे। 4 से 7 जून तक चली थी ये। दक्षिण कोरिया के योन ये चोन में आयोजित 20वीं एशियाई यू ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया है। इसका आखिरी संस्करण 2018 के जापान में आयोजित किया गया था। इसका पहला संस्करण जो है 1986 में इंडोनेशिया में आयोजित हुआ था। जापान कुल 23 पदक के साथ पदक तालिका में शीर्ष पर रहा। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना 11वें स्थान और 5 रजत, ग्यारह सॉरी स्वर्ण, 5 रजत और 3 कांस्य पदक लेकर दूसरे स्थान पर रहा है। यानी कि चाइना वाले रह गए दूसरे पर और पहले पर हो गए आपके जापान वाले, फिर चाइना, फिर तीसरे पर आ गया आपका इंडिया। नेक्स्ट आ जाता है बिमस्टेक एक्सपो और कॉमन कॉन्क्लेव 2024 की मेजबानी कौन करेगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, होस्टिंग से जुड़ा हुआ। ये एक्सपो लगता है कॉन्क्लेव का, तो ये कहां पर लगेगा? मुंबई के साथ जा रहे हैं, बहुत बढ़िया से आंसर दे रहे हैं। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई या बेंगलोर, ये ऑप्शन है। आंसर साथ साथ में करते रहिएगा, बहुत बढ़िया। कोलकाता में लगेगा। कहां पे लगेगा? कोलकाता में लगेगा। ये कब लगेगा? 13 जून से शुरू होने वाला है, आ, होने वाला ये 3 दिवसीय कार्यक्रम होगा। बिमस्टेक के 7 सदस्य देशों, कौन कौन से सदस्य देश हैं ये भी नोट करने चाहिए आपको, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड के 400 से अधिक व्यापार और उद्योग प्रतिनिधि शामिल होंगे। सदस्य देशों के सरकारी अधिकारियों, नीति निर्माताओं और कारोबारियों को एक साथ लाने के लिए जो है ये उद्देश्य लेकर चलेंगे कोलकाता में।
अगला सवाल, पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023-24 में बड़े राज्यों में पहला स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया? पांचवें खाद्य राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक fifth state food security index 2023-24 कौन सा रहा है? आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, केरला है या राजस्थान? ये आपकी ऑप्शन है। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, वो है केरला। याद रखिएगा, डॉक्टर मनसुख मांडविया ने जो है 2023-24 के लिए उनकी रैंकिंग के आधार पर विभिन्न राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की उपलब्धियों के लिए विजेताओं को सम्मानित किया। बड़े राज्यों में केरल ने शीर्ष रैंकिंग हासिल की, उसके बाद पंजाब और तमिलनाडु। छोटे राज्यों ने में गोवा ने शीर्ष पर रहा, मणिपुर और सिक्किम क्रमशः इसके बाद क्रम में रहे। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़ पहला, दूसरा और तीसरे स्थान पर हासिल किया। पहला है आपका जम्मू कश्मीर, दूसरे पर दिल्ली और तीसरे पर चंडीगढ़। ये थी हमारी करंट अफेयर से जुड़ी हुई क्लासेस। अब हमारी क्लास चलने शुरू कर रहे हैं, वो है इंडिया जीके यानी कि स्टैटिक की। बहुत ही बढ़िया आपके आंसर्स आए हैं, आपकी तैयारी आपको खुद जज हो रही है कि हमारी तैयारी कितनी है। ये नहीं है कि हाँ जी ऑप्शन तो पर तो कोई भी आंसर दे देता है तो वो ऑप्शन वाले ही जब चले गए हैं, ठीक है। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि फटाफट अपना आंसर जो है वो कमेंट करते रहिएगा, वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा और डेली क्लासेस जो है वो बच्चों लगाया करो। पहले सवाल से ये स्टार्ट करता हूं। हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में गर्म झरनों की प्राकृतिक ऊर्जा का स्रोत क्या है? यानी कि मणिकरण जो है में गर्म झरने हैं, उनका स्रोत क्या है? सभी आंसर करें ए बी सी डी। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जल्दी से जल्दी। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, वो है ए ऑप्शन, भूतापीय ऊर्जा यानी कि जियोथर्मल एनर्जी। जियोथर्मल एनर्जी जो है वो इसका सही आंसर होगा। भूतापीय ऊर्जा यानी कि अंदर की बाकी है वो ऊर्जा की वजह से जो है वहां के जो झरने हैं वो गर्म हैं। हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में गर्म झरनों का भूतापीय ऊर्जा स्रोत है। मणिकरण और खम्मम तेलंगाना नामक स्थान पर एक एक भूतापीय संयंत्र लगाया गया है और भूतापीय ऊर्जा उत्पत्ति मुख्यतः भूगर्भीय ऊष्मा द्वारा होती है, जो कि भूमिगत जल के माध्यम से गर्म झरने तथा अन्य रूप से बाहर भी। बहुत बढ़िया। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस राज्य को मोलासेस बेसिन के नाम से भी जाना जाता है? इस राज्य को मोलासेस बेसिन के नाम से भी जाना जाता है। ये कौन सा राज्य है इसे इस नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर देख लेते हैं। करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन, मिजोरम। मिजोरम को जो है मोलासेस बेसिन के नाम से भी जाना जाता है। मिजोरम राज्य को मोलासेस बेसिन के रूप से भी जाना जाता है क्योंकि असंपीड़ित निक्षेप से बना है। मोलासेस शब्द सैंडस्टोन शेल।
कांग्लोमेरेट्स को संपर्कित करता है, जो बढ़ते हुए पहाड़ श्रृंखलाओं के सामने स्थलीय या उथले समुद्री जमा के रूप में होते हैं। मोल्स कभी-कभी एक फ्ला, अ, नहीं, फ्लैटनेड बेसिन पूरी तरह से भर सकता है, जिससे लगभग सपाट निरपेक्ष सतह बनती है। ऐसा है कुछ। निम्नलिखित शहरों को उत्तर से दक्षिण की दिशा में जो है वो आपको लिखना है। उत्तर से लेकर आपके दक्षिण में कौन-कौन से राज्य आ रहे हैं उनको आपको बताना है। जैसे कि ऑप्शन है भुवनेश्वर है, चेन्नई है, हैदराबाद है, कोचीन है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। इसका आंसर ए ऑप्शन है। सबसे पहले आएगा भुवनेश्वर, नंबर दूसरे पर आएगा, फिर आएगा आपका नंबर दूसरे पर आएगा आपका हैदराबाद, तीसरे पर आएगा आपका चेन्नई, फिर उसके बाद चौथे पर आएगा चीन। ये शहर हैं उत्तर से दक्षिण की तरफ। ये उन शहरों को, भुवनेश्वर जो है वो उड़ीसा में है, हैदराबाद जो है वो आंध्र प्रदेश में है, चेन्नई तमिलनाडु में है, कोचीन कहाँ पर है? वो केरला में स्थित है ये शहर। अगला सवाल, भारत के पर्यटन स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत रूप से मेल खाता है, यानी कि प्रॉपरली मैच नहीं कर रहा है। सबको दिख गया होगा इसका आंसर। इसका आंसर बहुत ही ईजी है, सभी को फ्लैट जो जितने भी बच्चे हैं डायरेक्ट दिखते ही देखिए बहुत बढ़िया से आंसर ए ऑप्शन के साथ गए, क्योंकि बद्रीनाथ जो है तो उत्तराखंड में यही गलत है। है? और सारे आपको याद रखना है, याद रखना ये है, क्या है, पहानला कहाँ पे, पानहाला, पानहाला कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। कोडाई कनाल कहाँ पर है, तमिलनाडु में। और माउंट आबू कहाँ पर है, राजस्थान में। माउंट आबू को क्या कहते हैं, छोटा शिमला कहते हैं। क्या कहते हैं, छोटा शिमला भी कहा। अगला सवाल, विश्व का सबसे ऊंचा सैन्य अड्डा किस देश में है? विश्व का सबसे ऊंचा सैन्य अड्डा, जल्दी से आंसर कमेंट कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है अग्निवीर सब के जवानों के लिए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत बढ़िया से आंसर दे रहे हैं सी ऑप्शन। अनिकेतन जो है सियाचिन के साथ जा रहे हैं। देख लेते हैं करेक्ट आंसर क्या है। करेक्ट आंसर बिल्कुल सही अनिकेतन, सियाचिन ग्लेशियर है, वहां पर हमारा सैन्य अड्डा है, विश्व का सबसे हाईएस्ट है सियाचिन, दुनिया का सबसे ऊंचाई पर है। ये पाक अधिकृत कश्मीर की सीमा से सटा हुआ है, यानी कि पाकिस्तानी कभी भी इधर भी बैठ जाते हैं, इसलिए फिर बड़ी मुश्किल से छुड़वाना पड़ता है। काराकोरम की श्रेणियों में ये स्थित है, सबसे बड़ा ग्लेशियर, ये भी नोट करने वाली बात है। और समुद्र तल से जो है पांच हजार सात सौ तिरवंजा मीटर की ऊंचाई पर भी स्थित है सियाचिन ग्लेशियर, तो ये नोट करने वाली बात। अगला सवाल, भारत का दैनिक मौसम मानिक, मान, मानचित्र कहां तैयार और कहां छापा जाता है? दैनिक मौसम मानचित्र कहां पर छापा जाता है? सभी आंसर दीजिएगा फटाफट, वीडियो को शेयर भी कर लीजिएगा।
किसी भी प्रकार का अगर आपके मन में कोई विचार आए, सुजेशन आए, तो आप मुझे दिए गए नंबर पर जो है मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको इसका रिप्लाई दूंगा। साक्षी कश्यप भी आंसर दे रहे हैं, हमारी इसका भी स्वागत है क्लास में। हमारी रोजाना क्लास बेटा स्टार्ट होती है, पुणे इसका आंसर है, पुणे महाराष्ट्र में है। तो यहाँ पर दैनिक मौसम मानचित्र छपता है। रोजाना बेटा क्लास हमारी आठ बजे शुरू होती है। अगले सवाल की तरफ स्टार्ट करते हैं। भारत के नाभिकीय संयंत्रों में से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही मिलान है, यानी कि करेक्ट है इसमें, और सारे इनकरेक्ट है, एक ही करेक्ट होगा। जल्दी से आंसर बताएं। कैगा राजस्थान, कलपक्कम आंध्र प्रदेश में है, तारापुर तमिलनाडु में है, तारापुर तो वैसे आंध्र प्रदेश गलत है। काकरापार गुजरात, कौन सा आंसर रहेगा? माछली बी ऑप्शन के साथ दे रहे हैं आंसर, आपका भी स्वागत है। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप ऊपर दिए गए पिन पर जो है टैप करें और टेलीग्राम पर जो है हमारे चैनल को लाइक करें, तो आपको इसका पीडीएफ आफ्टर क्लास जो है वो प्राप्त हो जाएगा। बिल्कुल सही, काकरापार गुजरात, ये इसका सही आंसर है, डी ऑप्शन। वैसे कैगा कहां पर है? कर्नाटक में। कलपक्कम कहाँ है? तमिलनाडु में। और तारापुर कहाँ पे है? मैं आंध्र प्रदेश बोल रहा था, पर आंसर जो है वो महाराष्ट्र में। तारापुर कहाँ पे है? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में है। अनिकेतन कपूर बता रहे हैं बिल्कुल सही। डी ऑप्शन बचा, डी ऑप्शन जो है वो सही है, डी ऑप्शन। और कैगा कहाँ पे है? कर्नाटक। कलपक्कम कहाँ है? तमिलनाडु। और तारापुर महाराष्ट्र में। और काकरापार नाभिकीय संयंत्र जो है वो गुजरात में स्थित है। अगला सवाल, गुरु जल हैवी वाटर का है निर्माण कहाँ होता है? गुरु जल हैवी वाटर है का निर्माण कहां पर होता है? ट्रांबे, दिल्ली, पटना, भिलाई। आंसर दे सकते हैं अपना अपना आंसर जो है वो देखिए और चेक करिए आपका कितना एक्यूरेट रहा है आंसर। प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर देख लेते हैं, ए ऑप्शन ट्रांबे। और ट्रांबे जो है वो मुंबई में है, याद रख लीजिएगा। और ये एक गुरु जल बोर्ड है। और हैवी वाटर का फॉर्मूला डी टू क्या होता है? डी टू होता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड की वजह से इसको डी टू ओ बोलते हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित विकल्पों में से भारत का सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? जल्दी से आंसर करिएगा, जल्दी से जल्दी आंसर करिएगा। व्यस्त बंदरगाह कौन सा है? एक्चुअली ए के साथ जा रहे हैं मनीष चंद्र, ए के साथ जा रहे हैं साक्षी कश्यप, ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर भी ए, मुंबई ही इसका सही आंसर है। कोलकाता में ज्वारीय बंदरगाह है जो कि हुगली नदी पर स्थित है। कोचीन या कोची भी बोलते हैं, अरब सागर की रानी या पूर्व वेनिस उपनाम से जाना जाता है। चेन्नई कृत्रिम पतन इन पतन जो है में निर्मित मुंबई के बाद दूसरा सबसे बड़ा जो है पतन है। और विशाखापट्टनम देश का सर्वप्रथम सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह है और डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पीछे स्थित है ये। अगला सवाल, बंदरगाह आधारित विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आधारभूत संरचना विकास परियोजना को क्या नाम दिया गया है? क्या नाम दिया गया है?
जल्दी से आंसर करें, वीडियो अच्छी लगे तो डेली क्लास लगाएं शाम आठ बजे, शाम आठ बजे जो है डेली क्लास लगाएं। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, शाबाश। बी ऑप्शन सागरमाला, सागरमाला जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। सागरमाला होना तो सांगर कटा कटा लिखा है, थोड़ा हो जाता है। सागरमाला, सागरमाला परियोजना जो है भारत में बंदरगाह आधारित विकास को बढ़ावा देने और बंदरगाहों के आधुनिकीकरण के लिए भारत सरकार का एक राजनीतिक ग्राहक उन्मुख पहल है ये। अब है हमारी क्लास जनरल साइंस की। जनरल साइंस से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं ये। हाँ, ये एमटीएस के क्वेश्चंस हैं, ये एमटीएस में पूछे जाने वाला क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, एमटीएस के लिए इंपॉर्टेंट है, SSC लेवल के लिए है, इसकी तैयारी के लिए most important question. General science से जुड़े हुए सवाल हैं हमारे। अब जनरल साइंस की तैयारी के लिए देखते हैं कितना है आप में दम, क्या देते हैं आप आंसर। जाने का नहीं, सीधा इसी चैनल पर बने रहने का और देखने का कि क्या है आपका आंसर। कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? सबसे कठोर बताइए, कोयला है, चांदी है, हीरा है या लोहा है? सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? सभी आंसर हीरे के साथ आ रहे हैं और करेक्ट आंसर भी बिल्कुल अनिकेतन सही है, हीरा। हीरा जो है वो बहुत ही कठोर है। साक्षी कश्यप का भी आंसर सही है, हिमाचली का आंसर सही है, सिया शर्मा का आंसर सही है, रजनीश राणा का आंसर सही है, मनीष शर्मा का, शेखू कपूर का, मुनीष चंदेल का और चंदन का बिल्कुल सही आंसर। अगला है, किस खनिज को ब्रीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है? ब्रीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है। जल्दी से आंसर करिएगा, मैं थोड़ी डिटेल को नहीं भी पढ़ रहा हूं, आपको ये पीडीएफ मिलेगा तो ये आपको मिल जाएगा, इसीलिए मैंने ये इसको आगे जो है स्किप कर रहा हूं, ठीक है। ब्रीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है, वो करेक्ट आंसर रहेगा ए। कोयले को जो है ब्रीड सनशाइन के रूप में जाना जाता है, क्योंकि कोयला जो है ला जो है एक ठोस कार्बनिक पदार्थ है, इसको ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि जलाएंगे, और झारखंड में यह सबसे ज्यादा होता है। कोयला सबसे ज्यादा कहां पर पाया जाता है? वो पाया जाता है झारखंड में। और कोयला नगरी किसे कहते हैं, कमेंट करके बताइएगा, किसको पता है, जल्दी से कमेंट करिएगा कि कोयला नगरी किसे कहा जाता है, कौन से शहर को कोयला नगरी भी कहा जाता है, जल्दी से बताइएगा। झारखंड का ये एक शहर है कोयला नगरी, बिल्कुल सही। रजनीश राणा का आंसर सबसे पहला आया है, धनबाद। धनबाद को कोयला नगरी भी कहा जाता है। ये चार प्रकार के बच्चे कोयला होते हैं। ये बेस्ट कोयला कौन सा है बताएं आप, एंथ्रासाइट, बिटुमिन, लिग्नाइट, पिट कोयला। कौन सा कोयला बेस्ट कोयला है? मैं उसी का नाम लूंगा, सबसे बेस्ट ये कोयला कौन सा है, बेस्ट यानी कि जिसमें सबसे ज्यादा नाइट्रोजन है। कौन सा आंसर है? पहले आंसर कौन देगा वो मैं उसी का ही नाम लूंगा। सबसे बेस्ट कोयला कौन सा है? बेस्ट एंथ्रेसाइट, बिल्कुल सही एंथ्रेसाइट। अनिकेतन कपूर और मुनीष चंदेल, आप दोनों में डायरेक्ट डायरेक्ट बस आंकड़े ज्यादा दूर नहीं थे आपके। फिर बहुत बढ़िया हिमाचली और उसके बाद चंदन, बिल्कुल सही आंसर दिए हैं एंथ्रेसाइट, एंथ्रेसाइट बिल्कुल सही आंसर। अगला सवाल, पदार्थ के दबाव या तापमान में परिवर्तन के कारण पदार्थ की गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? The process of transformation of a substance in the gaseous state into the liquid state due to change in pressure or the temperature of which the of the substance is called. हाँ, पिट बिल्कुल सही मुनीष जी, पिट कोयला जो है वो सबसे घटिया कोयला होता है, ठीक है। बी ऑप्शन आंसर रहेगा संघनन यानी कि कंडेंसेशन।
ये क्या है कंडेंसेशन, तो देख लेते हैं इसको भी। किसी पदार्थ के दबाव या तापमान में परिवर्तन के कारण दबाव पदार्थ में गैसीय अवस्था के द्रव अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को संघनन कहा जाता है। ये दो कारकों पर निर्भर, यानी कि दो बातों पर निर्भर है, एक तापमान पर, दूसरा वायु की सापेक्ष आर्द्रता पर। वर्षा, जब जलवाष्प की बूंदें जल के रूप में पृथ्वी पर गिरती हैं तो उसे वर्षा कहते हैं। वर्षा भी एक प्रकार का संघनन प्रक्रिया का ही उदाहरण है। अगला सवाल, सहसंयोजी आबंध को डैश भी कहा जाता है, कोवलेंट बॉन्ड को और क्या बुलाते हैं? कोवलेंट बॉन्ड को क्या बुलाते हैं? जल्दी से आंसर करिएगा। कोवलेंट बॉन्ड को क्या बुलाते हैं, किस नाम से पुकारते हैं? तो करेक्ट आंसर देख लेते हैं। Correct answer A option, molecular आबंध, बीच में जो उनके बीच में फोर्स लगती है मॉलिक्यूलर, यानी कि मॉलिक्यूलर बॉन्ड कहते हैं। इसकी डिटेल नहीं जाऊंगा अभी। निम्नलिखित में से कौन से अम्ल को बैटरी अम्ल भी कहा जाता है? बैटरियों के लिए भी उपयोग किया जाता है, कार की बैटरियों में भी यूज किया जाता है। कौन सा अम्ल यूज किया जाता है? जल्दी से आंसर करिएगा। ए बी सी डी चार ऑप्शंस, जल्दी से कमेंट कर दो प्यारे बच्चों, और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर किया करो, पीडीएफ को शेयर किया करो, सभी पढ़ें। King of the acid H two S O four, अम्लों का राजा, है ना जी। तो एच टू एस ओ फोर औद्योगिक रसायनों में एक यूज किया जाता है और कार की बैटरी में भी इसका उपयोग होता है बड़े पैमाने पर, और इसे रसायनों का राजा भी कहा जाता है। ये रहा रसायनों का राजा, बिल्कुल सही अनिकेतन। ये है डिटेल, और डिटेल आपकी हम मैच भी करवा रहे हैं। मधु जी का भी आंसर आने शुरू हो गए हैं फिर से, ये खाना खा आए हैं, क्योंकि बीच में जो स्किप होता है तो हमें पता लग जाता है ये खाना खाने गए हैं, ठीक है ना। पानी की कठोरता की जांच करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? पानी की कठोरता यानी कि सॉफ्ट वाटर है या हार्ड वाटर है, किससे हम पता लगाएंगे कि सॉफ्ट वाटर है या हार्ड वाटर है? जल्दी से आंसर कमेंट कर दो मेरे भैया, कमेंट साथ साथ में चलते रहने चाहिए, पता लगना चाहिए कि आपके इंस्टीट्यूट ने जो है वो 6800 सब्सक्राइबर का टारगेट भी पूरा कर लिया है। आप सबको इसके लिए भी धन्यवाद कि आपका जो प्रेम है, भाव है, हमारे साथ बन रहा है और आप हमारे साथ डेली क्लासेस के लिए जुड़ रहे हैं बच्चों, और बच्चों को भी हमारे साथ जोड़िए। 6000 प्लस आपने जो है हमारे साथ परिवार हमारा बना दिया है। आप सबका जो है दिल से धन्यवाद। करेक्ट आंसर रहेगा सी ऑप्शन, साबुन से झाग बनाना। जब भी यूज करते हैं तो साबुन को तो हम उसका ना झाग ही नहीं भागता है, तो उससे पता लग जाता है कि यहाँ पे पानी जो है वो कठोर यानी कि हार्ड वाटर है, जो कि ये जो है पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, वहां पर होता है। तो आपने ये नोट कर लेना है, जिसमें होता क्या है, कठोरता उसमें घुले कैल्शियम और मैग्नीशियम सल्फेट और क्लोराइड और कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के कारण होती है। अगला सवाल है, भोपाल गैस त्रासदी मुक्त जहरीली गैस कौन सी थी? ये सन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था भोपाल गैस त्रासदी, भोपाल में हुई थी। एमआईसी के साथ जा रहे हैं, मिथाइल आइसोसाइनेट के साथ जा रहे हैं। आंसर चेक कर लेते हैं और आंसर क्या है, तो सी ऑप्शन ही सही है, methyl isocyanate. Methyl isocyanate. Siya Sharma बहुत अच्छा बेटा, हिमाचली आज हमारे साथ ये भी बने हैं, बहुत अच्छे से आंसर दिया आपने भी। मधु जी का भी बिल्कुल सही आंसर है, मुनीष चंदेल जी का आंसर सही है, रजनीश राणा का आंसर सही है, चंदन जी का भी आंसर सही है, और अनिकेत को तो बोलना क्या, इनका तो हर बार ही आंसर सही रहता है। ये है उन्नीस सौ चौरासी में, और इसको मिक भी बोलते हैं बच्चों, क्या बोलते हैं, एमआईसी मतलब मिथाइल आइसोसाइनाइड। ये बहुत ही जहरीली गैस है, इसमें पंद्रह हजार से ज्यादा जो है लोगों ने अपनी जो है वो जवान गवा, लोगों ने अपनी जान जो है वो गंवाई थी। नेक्स्ट आता है बीटी कल्चर किससे जुड़ा हुआ है, बताएं। बीटी कल्चर, हाँ, आपकी रिवीजन हो जाएगी। आप आराम से इसको पढ़िए और बार-बार इस वीडियो को जो है वो देखिए और उनको भी शेयर भी करिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। मैं सभी को कहूंगा वीडियो को लाइक जरूर करते रहें। ग्रेप्स के साथ जा रहे हैं, ग्रेप्स, अंगूर की खेती, बहुत बढ़िया। अंगूर की खेती से जुड़ा है वीटी कल्चर। किससे जुड़ा है? अंगूर की खेती से जुड़ा है। ऐसे ही सेरिकल्चर रेशम कीट पालन, पीसी कल्चर मछली पालन और हॉर्टिकल्चर बागवानी उत्पादन से जुड़ा है प्यारे। बहुत बढ़िया, अंगूर भी भेज दिए हैं। मेरे लिए भेजे हैं कि अपने बस दिखाने के लिए भेजे हैं? खा रहे हैं क्या? पोषवाही परिवहन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जल्दी से आंसर कमेंट करिएगा। पोषवाही यानी कि फ्लोएम परिवहन में जो है कौन सा कथन सही है, यानी कि एक्यूरेट कौन सा है? मैं डायरेक्ट आंसर इसका बता देता हूं, बी ऑप्शन रहेगा। फ्लोएम में अतनुकारी शर्करा के रूप में शर्करा का परिवहन होता है, यानी शर्करा जो है वो, यानी कि शुगर जो है वो फ्लो करती है इसमें। तो पौधे के तने, जड़ और पत्तियों में यह पाया जाता है फ्लोएम। और फ्लोएम पत्तियों द्वारा तैयार शर्करा के रूप में शर्करा को पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाते हैं। सरल भाषा में कहा जाए तो फ्लोएम पत्तियों द्वारा तैयार भोज्य पदार्थों को और जाइलम पौधे की जड़ से जल को विभिन्न भागों तक परिवहन करने में उत्तरदायी है। याद रखिएगा, पानी जो होता है, हम पौधों की तो जड़ों में पानी देते हैं, पर उसकी ऊपर की ऊंचाई की पत्ती पत्ती तक जो पहुंचाने का काम है वो किसका है? जाइलम का है। किसका है? जाइलम का है, याद रखिएगा, ठीक है। और भोज्य पदार्थ जो पत्तियों में होता है वो फ्लोएम का है, भोज्य पदार्थ का, ठीक है जी। हाँ, मानव पाचन तंत्र के निम्नलिखित में से किस भाग में भोजन का पाचन पूरा होता है? भोजन का जो पाचन है वो किस भाग में पूरा होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करिए। स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ जा रहे हैं शर्मा, मनीष राणा सी ऑप्शन दे रहे हैं। चंदेल जी थैंक यू सर, पता नहीं मुझे नहीं मालूम है थैंक यू किस चीज का कहा है इन्होंने। मनीष चंदेल जी ने धन्यवाद किया है, चलो बहुत बड़ी बात है। मुंह से करेक्ट आंसर देख लेते हैं। बिल्कुल इसका जो आंसर है वो है छोटी आंत। अ, मैं अनिकेतन को बोलूंगा कि उन्होंने मुंह बोला था, मुंह से जो है पचना शुरू होता है, पर इन्होंने पूछा है पाचन पूरा कहाँ होता है, शुरू थोड़ी बोला है, खत्म बोला है, यानी कि पच के खत्म हो गया, कहानी खत्म, ठीक है। तो इसलिए छोटी आंत जाएगा इसका सही आंसर। वैसे तो इसका आंसर जो है मुंह से शुरू होता है, छोटी आंत में खत्म होता है। ये बहुत अच्छे से डिटेल में मुनीष शर्मा जी ने बताया है, बहुत ही उम्दा जो है इन्होंने आज भी आंसर दिए हैं। साथ में 499 में बेसिक फाउंडेशन बुक आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं ऑनलाइन हमारे प्ले स्टोर से जो है, जो आप हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। 559 की आपको प्राप्त होगी, जो कि मैथ का फाउंडेशन नोट्स हैं, सभी क्वेश्चंस सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए और सभी बाइलिंगुअल क्वेश्चंस हैं आपके लिए दिए जा रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। और हिंदी इंग्लिश के न्यूज़पेपर आप हमारे प्राप्त कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight one seven two six nine zero five three पर संपर्क करके आप डेली के करंट अफेयर और न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया हैंडल पे, जो कि टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टा पर, और किसी भी प्रकार की हेल्पलाइन नंबर के लिए जो है इसी नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आज की आपको क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा, धुआं धड़ाकेदार हुई कि नहीं हुई। अगर क्लास अच्छी लगे तो जरूर कमेंट करिएगा और बहुत अच्छी लगे तो इसको लाइक करके शेयर भी करिएगा अपने दोस्तों में। तब तक अपना खास ख्याल रखिएगा और बने रहिएगा Vijaypath गवर्नमेंट एग्जाम प्रिपरेशन पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।